इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ के रचनाएँ यानी Constructions चैप्टर के MCQs करेंगे। टोटल टेन MCQs मैंने इस वीडियो में लिए हैं और सभी MCQs बहुत छोटे हैं, इंपॉर्टेंट भी हैं, एग्जाम में आने की पूरी संभावना है। टर्म टू का जो आपका एग्जाम है आपके सिलेबस में ये चैप्टर है। तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने ये है। तो क्वेश्चन है, पटरी और प्रकार की सहायता से निम्नलिखित कोण की रचना संभव नहीं है। तो कौन सा कोण ऐसा है जिसकी रचना संभव नहीं है? देखो मैं आपको एक सिंपल ट्रिक यहाँ पे बताता हूँ। कोई भी कोण अगर आपके पास है, कोई भी कोण दिया हो, अगर वो कोण पंद्रह के मल्टीपल में है यानी पंद्रह के टेबल में आता है, फिफ्टीन के टेबल में अगर आता है, तो यानी उसकी संभावना है, रचना उसकी हो सकती है। और या फिर उस अगर मान लो पॉइंट में कोई है तो उसमें दो का गुणा करो और फिर देखो कि क्या वो पंद्रह के टेबल में आ रहा है, पंद्रह के पहाड़े में आ रहा है। यहाँ पे अगर हम देखें तो चालीस जो है ये पंद्रह के टेबल में नहीं आता है, तो इसकी रचना संभव नहीं है, इसलिए ऑप्शन बी करेक्ट है। और मैं आपके ऐसे ही आपकी जानकारी के लिए बता दूं, यहाँ पे जैसे मान लो सी है, देखो साढ़े बाईस, अब ये पॉइंट में है तो इसको टू से मल्टीप्लाई करो। देखो टू से या फोर से मल्टीप्लाई कर देते हैं ताकि पॉइंट उसका हट जाए। तो हम इसका मल्टीप्लाई करेंगे टू से, ये हो जाता है फोर्टी फाइव। तो फोर्टी फाइव जो है ये भी पंद्रह के टेबल में आता है, यानी इसकी भी रचना की जा सकती है, ठीक है ना। अब जो ये है सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव, इसको भी टू से मल्टीप्लाई करो तो ये कितना बनेगा, ये बनेगा सात दूने चौदह, एक पंद्रह का पाँच हासिल एक, एक सौ पैंतीस। और आप जानते हैं कि एक सौ पैंतीस भी पंद्रह के टेबल में आता है, पंद्रह नौ में एक सौ पैंतीस, इसकी भी रचना संभव है। और इसी तरह से जो हमारा thirty seven point five degree है, इसकी भी रचना संभव है। अगर आप टू का मल्टीप्लाई करें तो ये आ जाता है पिचहत्तर, जो कि पंद्रह के टेबल में आता है। और इसी तरह से जैसे सिक्सटी डिग्री है, फोर्टी फाइव डिग्री है, ये तो पंद्रह के टेबल में आती ही है। तो इसीलिए सिंपल सी बात यह है कि अगर कोई, कोई कोण पंद्रह के पहाड़ में आ रहा है या फिर अगर कोण पॉइंट में है तो उसको डबल कर दो, और वो पंद्रह के पहाड़ में आ रहा है, पंद्रह की फिफ्टीन की टेबल में अगर आ रहा है तो उसकी रचना संभव है। लेकिन जो बी हमारा है ये फोर्टी डिग्री है, इसकी रचना संभव नहीं है क्योंकि ये फिफ्टीन की टेबल में नहीं आता है। आप इसको डबल कर दोगे, दुगना कर दोगे तो भी नहीं आएगा। तो इस तरह से, तो आई होप आपको समझ आ गया होगा ये। अब हमारे पास ये क्वेश्चन है, एक त्रिभुज ABC जिसमें BC सिक्स है और एंगल बी फोर्टी फाइव दिया है, रचना संभव नहीं है यदि अंतर है। देखो जो त्रिभुज होता है आप जानते हैं कि किस प्रकार से त्रिभुज की रचना संभव होती है, किस प्रकार के त्रिभुजों की रचना संभव होती है। सीधी सी बात यह है कि अगर इसकी दो भुजाएं, मान लो कि इसकी भुजा मैं ए बी सी लिख देता हूं, ठीक है, तो यहां पर अगर मैं आपको फिर से यहाँ पे एक बहुत ही अमेजिंग ट्रिक बता रहा हूँ, कभी भी आप रॉन्ग नहीं होंगे इन इन क्वेश्चंस को करने में।
यहाँ पे अगर, क्योंकि यहाँ पे अंतर की बात है, तो आप ये ध्यान में रखो कि कोई भी दो भुजाओं का जो अंतर है वो तीसरी भुजा से छोटा होना चाहिए। दो भुजाओं का अंतर तीसरी भुजा से छोटा होना चाहिए। अगर दो भुजाओं का अंतर तीसरी भुजा से बड़ा हो तो उसकी रचना संभव नहीं है। तो दो भुजाओं का अंतर तीसरी भुजा से छोटा होना चाहिए और दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ा होना चाहिए। अंतर छोटा होना चाहिए, योग बड़ा होना चाहिए। ऐसे त्रिभुज की रचना संभव है। और अगर देखो इस तरह के क्वेश्चंस बहुत अभी आगे आएंगे तो ये बात आप नोट कर लीजिए या फिर आप माइंड में रखिए इसे। अगर ऐसा नहीं है तो संभव नहीं है। अब जैसे यहां पर आप देखें कि दो भुजाओं का अंतर जो है वो तीसरी भुजा से छोटा होना चाहिए, यहां पर यही बात कही गई है। अगर छोटा है तो रचना की जा सकती है और अगर बड़ा है तो रचना संभव नहीं है। हमें बताना है कि रचना संभव कब नहीं है, तो यानी अंतर अगर बड़ा होगा तो रचना संभव नहीं है। ऑप्शन ए करेक्ट है। आप समझ गए ना बात को? क्यों? हाँ, यहाँ पे जो दो भुजाएं हैं ए बी और ए सी, क्योंकि इनका अंतर तीसरी भुजा से बड़ा है तो इसकी रचना संभव नहीं है, तो इस वाले त्रिभुज की रचना संभव नहीं है। तो और आप बाकी ऑप्शन देखेंगे तो तीनों में जो अंतर है वो इस तीसरी भुजा से छोटा है और इसकी रचना संभव है। तो ये बात आप बिल्कुल ध्यान में रखना कि दो भुजाओं का अंतर तीसरी भुजा से छोटा होना चाहिए और दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ा होना चाहिए, ऐसे त्रिभुज की रचना संभव होती है। हमारे पास क्वेश्चन नंबर थ्री है। एक त्रिभुज, देखो कोण पे बिल्कुल फोकस करने की आवश्यकता नहीं है, इट्स ओके. हाँ, अब कोण अगर 180 अंश है फिर तो आप कुछ नहीं कर सकते, वो तो कभी बनेगा ही नहीं। बट अगर ऐसे ही एंगल्स दिए हैं तो कोणों से फर्क नहीं पड़ेगा हमारे आंसर पे। एक त्रिभुज ABC जिसमें BC थ्री है और रचना संभव है, इस बारी हमें बताना रचना संभव है, तो AB और AC का अंतर कितना होगा। तो अब आप देखो, जैसे मैंने कहा कि अंतर तीसरी भुजा से छोटा होना चाहिए तभी रचना संभव है। कहाँ छोटा है? ऑप्शन डी देखो, तो ऑप्शन डी करेक्ट है। तो ऐसे त्रिभुज की रचना संभव है। क्वेश्चन नंबर फोर, 175 का समद्विभाजक है, यानी 175 डिग्री जो है उसका समद्विभाजक। तो सीधी सी बात है, इसको हाफ कर दो तो हाफ करने से ऑप्शन बी आएगा, ये हमारा करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित में से कौन सा कोण केवल पटरी और प्रकार की एक जोड़े का उपयोग करके नहीं बनाया जा सकता है? कौन सा नहीं बनाया जा सकता है? तो इसका अब आप समझ गए होंगे, क्वेश्चन नंबर वन भी हमने ऐसे ही किया था। इसका ऑप्शन सी करेक्ट है, इसे नहीं बनाया जा सकता है। बाकी ये बनाना आसान है क्योंकि पंद्रह की टेबल में आता है, पंद्रह छक्के नब्बे, ये बनाना आसान है क्योंकि ये बनाया जा सकता है, आसान क्या, बनाया जा सकता है क्योंकि ये पंद्रह की टेबल में आता है और ये भी बनाया जा सकता है। पहली बात तो ये है कि ये पॉइंट में पॉइंट में समझ लो या इस तरह से है, इसको अगर दो का गुणा करेंगे तो ये पैंतालीस आएगा और ये भी पंद्रह की टेबल में आता है। तो ये तीनों ही बनाए जा सकते हैं, सी नहीं बनाया जा सकता है, तो इसलिए ऑप्शन सी इसका करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखो, निम्नलिखित में से कौन सा कोण केवल पटरी और प्रकार के एक जोड़े का उपयोग करके बनाया जा सकता है? तो अगेन अब आप समझ गए होंगे कि इसमें ऑप्शन सी करेक्ट है, इसे बनाया जा सकता है क्योंकि ये पंद्रह के टेबल में आता है, पंद्रह छः के नब्बे। बाकी इसे नहीं बनाया जा सकता है, इसे नहीं बनाया जा सकता, इसे नहीं बनाया जा सकता है। तो आप समझ गए किस तरह से हम इसका आंसर देंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन है, क्या एक त्रिभुज ABC की रचना की जा सकती है जिसमें BC सिक्स सेंटीमीटर है और उनका अंतर आ, देखो तब उनका अंतर, यानी क्वेश्चन ये ऐसा कहा गया है कि एक त्रिभुज है और उसकी रचना की जा सकती है, रचना संभव है, तो अंतर क्या होगा? ये क्वेश्चन इस तरह से है, ठीक है। तो अगर रचना संभव है तो अंतर जो है तीसरी भुजा से छोटा होना चाहिए, ये मैंने आपको बताया था। तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट है, अंतर तीसरी भुजा से तीसरी भुजा से छोटा है। बाकी आप देखेंगे बाकी कहीं भी इन तीनों में अंतर तीसरी भुजा से छोटा नहीं है। तो जो मैंने आपको डिटेल में क्वेश्चन नंबर टू में अब बातें समझाई थी, मैं चाहूँगा कि आप इनको अच्छे से समझ लें, ये जो मैंने यहाँ पे बताया था, और यही हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। अब हमारे पास है क्वेश्चन नंबर एट, एक त्रिभुज की रचना जिसमें एल एम एट सेंटीमीटर है और कोई एंगल है, अगेन एंगल के यहाँ पे इतनी आवश्यकता है नहीं। जब उनका योग है, यानी दो भुजाओं का योग क्या हो जिससे त्रिभुज बन जाए, तो मैंने योग के केस में क्या कहा था कि दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ा होना चाहिए, और हमारे पास ये केवल ये ऑप्शन है। तो अगर दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ा हो तो रचना संभव है, ठीक है ना। यानी दो भुजाएं जो हैं, जैसे एक भुजा ए बी है, बी सी है और ए सी है, तो दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ा होना चाहिए और दो भुजाओं का अंतर तीसरी भुजा से छोटा होना चाहिए, तभी रचना संभव है। तो ये आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, यदि ए बी सेवन सेंटीमीटर और एंगल ए फोर्टी फाइव है तो ए बी सी की रचना किस मान के लिए संभव है? और यहाँ पर यह बताना है कि ए बी सी त्रिभुज जो है उसकी रचना B C plus A C क्या होना चाहिए, इसके किस मान के लिए संभव है। तो देखो अगेन एंगल तो हम इग्नोर कर देंगे, लेकिन दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ा होना चाहिए। और यहाँ पर कौन सी ऐसी परिस्थिति है जिसमें ऐसा है, तो आप देख सकते हैं ऑप्शन डी हमारा करेक्ट है, क्योंकि ऑप्शन डी में ही जो दो भुजाओं का योग है वो तीसरी भुजा से अधिक है।
और अब ये क्वेश्चन नंबर टेन है, यहाँ पे हमें त्रिभुज की रचना करनी है जिसमें जो डीई है वो सेवन सेंटीमीटर है, तो दो भुजाओं का अंतर क्या होना चाहिए, और इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। I am sure अगर आपने अभी तक वीडियो देखा है अच्छे से तो इसका आंसर देने में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। और इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होता है। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको यूज़फुल लगा होगा और आपके आने वाले एग्जाम में डेफिनेटली आपकी हेल्प करेगा। चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ में ज़रूर शेयर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care.